हसन मुर्दा साब जी किसी तारुफ के मोताज नहीं सीनियर रहनमा और पार्लिमानी लीडर पीपल्स पार्टी के हसन साब मैं आप से यह जानना चाहरा हूँ कि लैप्टॉप स्कैम का इशू बड़ा आजकल जबर्दस तरीके से चाया हुआ है मिनिस्ट्री जो है हाई एजूकेशन उसे वजाहते इस तरह करनी पड़ रही है जैसे डान लीक्स पे नून लीग को रोज वजाहते करना पड़ती थी और नून लीग कह रही है मुझे क्लीन चिट मिल गई तो आप बड़ी गहरी नज़र रखते हैं सारी चीजों पर क्या चल रहा है आप थोड़ी रहनमा ही फर्माईए देखें जी यह जो गौर्मेंट है हमारी उसका यह आए दिन का वतीरा बनता जा रहा है कि वो एक नौन इशू को पकड़ लेते हैं और उस पर वो उसको इतन अरगड़ते हैं जैसे पीछे आपने देखें कि यह अपना औरेंज ट्रेन पे और मेट्रो बस पे और इन्होंने पांच साल यह कंटेनर भुखड़े ओका कि यह लूट के खा गये हैं यह हो गया है वो हो गया सफेद आती है फलां है यह इतने अरब का प्रोजेक्ट था इ इसी तरह ही नॉन सीरियस एटिट्यूड है इनका इनके वुजरा का और मेरे ख्याल में अल्टिमेटली यह मिलनी क्लेंचेटी है उन्हे अच्छा दूसरा मुझे बताईए बिलावल साब भी गए मिया साब से मिलने और उस पे सारी की सारी हकुमत बैक फूट पे चले गई बिलावल साब ने जो ही अनाउस किया कि मैं जेल जाओंगा नौाशीव साब से मिलने तो इमरान खान साब को भी ट्वीट करना पड़ा और गिल साब को भी जाके नौाशीव साब की बाबत पूछना पड़ा इन सारे मौजवात पर आप क्या समयते हैं कि पीपल्स पार्ट पार्टी हैं कठकुतली हैं लाए गए हैं इनको अवाम ने मैंडेट नहीं दिया पंजाब के अंदर भी ये संगला जस पार्टी नहीं थे इनके साथ बजरिया जहाज और बजरिया जंगी तरीन बंदेर मिलाए गए गए नून लीग को तोड़ा गया लोटे बनाए गए इनकी कोई अपना ना वीजेन है ना इनके पास कोई मैंडेट है ये जो कदम भी उठाते हैं वह इनका इंतकामी होता है बिलावल साथ एक पार्टी के हेड़ हैं पाकिस्तान के लीडर हैं और पाकिस्तान की हर असेम्बली में उनकी नुमाitter मुझद है हर सूबे उनकी नु निवाज शरीफ इस टाइम मजलूम है निवाज शरीफ को जेल में डाला गया है निवाज शरीफ के खिलाफ केसिस बनाए गया है निवाज शरीफ तो उसको अगर एक रहनुमा मिलने जाता है तो उस पे तो इन्हें इतनी बेचैनी होनी ही नहीं चाहिए लेकिन मैं यकीन के स वीट्स आये उस पे फवाद चौधरी साब की दूम पे बड़ा पाउँ आया उस पे दीगर उनके वुज़रा जो असद उमर साब हैं अगर उन्होंने इसेम्बली में इंगलिश तक्रीर की तो उनको इंगलिश पे इतराज था उन्होंने किराची जाके प्रेस टॉक जो है उर्दू में कर दी फिर इन्हें उर्दू पे इतराज हो गया तो ये सारे जो हैं उनके नौन इशूज हैं इशूज की तरफ से तवज्जो हटाने के लिए आज इशू महंगाई का था आज इशू बेरोजगारी का था इलाज का है तालीम का है उन इशूज से पबलिक की तवज्जो हटाने के लिए वो ये ऐसी उच्छेत करने कर दो बड़े दानिश वर हैं ना बड़े बेधर तरीके से मामला फहम लोग जो बड़े अच्छ तरीके से पॉलिटिक्स को समझते हैं उनसे हमने बात की तो उनका ये कहना था कि बिलावल साब के जेल जाने से सरफ एक फाइदा हुआ है वो ये फाइदा हुआ है कि खुदाना खास्ता जर्दारी साहब अगर जेल जाते हैं तो मरियम बीबी उने मिलने चले जाएंगी और हम्जा साथ से ले जाएंगे या हम्जा साथ साहब और मरियम बीबी जाया करेंगे उनको मिलने तो इससे ज्यादा कोई फाइदा नहीं होगा और आपकी पंजाब की जो सोवरेनटी है खुदमुक्तारी है उस पर हमला हुआ उपोजिशन खामोश है बुजदार साब पर हमला हुआ उनको वो जो है खुदमुक्तारी नहीं है एक ट्वीट से वो बिल वापिस ही नहीं ले सकते एक सुसोला के ताइद एक सुसोला के ताइद गोवर्नर बिल वापिस भेजी नहीं सकता तो इस पर आपोजिशन ने तो कोई वावेला नहीं किया कुछ भी नहीं किया मैकसिमम बियान बाजी के लावा क्या कर सकती है आपका जो पहला सवाल है उससे जरा रिपीट करेंगे मैं पहला सवा जिनोंने यह बात किया है के जेल जाने से यही फाइदा होगा यह उनको वक्त बताएगा क्फाइदा किसको हुए और नुकसान किसको हुएं जहां तक ताल 요म है पंजाब की सुप्रमेसी का पंजाब की एमान जो सबसे बड़ा एमान झाला है वो एक बिल पास करते हैं और वजीर आजम उसकी सुभाई खुद मुख्तारी में मदाखलत करते हुए उस बिल को अंडू करने की कोशिश करता है तो ये उसकी भूल है जी हमें तन्खाओं से कोई गर्ज नहीं है मैं वाहिद आदमी था जिसने ऑन दी फ्लोर आफ दी हाउस उस बिल को अपोस भी किया उस पे ना भी की और मेरी एक आवाज थी उस हाउस के अंदर लेकिन अब वो बिल अगर आएगा तो मैं उस बिल को स्पोर्ट करूंगा और हुआई खुद मुख्तारी में मदाखलत है और इमरान खान साथ ने अपने एक्ति अख्तियाराद से तजावज किया है बुजदार साथ हम मानते हैं कि वो डमी वजीर आला है लेकिन वो वजीर आला पंजाद है नहीं डमी वजीर आला का इजहार आप पबली के लिए उसको अतावला हुआ हुआ है वापिस लेने पर तो उसकी हम चेयर की इज़त के लिए उस ओधे की इज़त के लिए उस ऑफिस के इतराम के लिए हम उस बिल को स्पोर्ट भी करेंगे और ऑन दी फ्लोर आफ दी हाउस हम खान साथ को बताएंगे कि अगर तुम सुभाई मु प्रचा बच्चा जो है वो आपके सामने खड़ा हुआ होगा और आपको कतन भी गहराईनी और गहर कानूनी काम नहीं करने देगा जेल यातरा से कुछ बदला नहीं मतलब कोई बड़ी तबदीली मतवकों नहीं है कोई बड़ी तबदीली मुस्तबिल करीब में भी नहीं पाकिस्तान पीपल्स पारिटी जो अपने डिमोक्रेटिक वे के साथ अपनी उस सोच के साथ और फिकर के साथ तमाम पारिटियों को आउन बोर्ड लेके आगे चलेगी और अगर तहरीक भी चलानी पड़ी तो इन्शाला ताला वो हम किसी खुबसूरत अंदाज में चलाए पर इसे हम जो है वो कोई नुकसान पहुचा कर मुस्तक्बिल में कोई बड़ा नुकसान है अब लोगों की एफ़ाय से तहकीकात होई आप लोगों के नैप में रफ्रेंस फाइल होने जा रहे हैं उसके बाद जो बड़ी ऑपोजिशन जमात है उसकी क्यादत जेल में सारे लोग जेलें भुगत रहे हैं और सबसे बढ़कर जो इंडिया के मसाल है उसने अपुमत को बार जादा मजबूत कर दिया तो इस सारी मजबूती में पिसके रह गई ऑपोजिशन सारी और कोई लाहे अमल भी नहीं है मुलाकातों के लावा और कोई यूनिटी भी नहीं है और कोई मुस्तक्बिल का ऐसा एजंडा भी नहीं है जिससे हकूमत बैक फूट पर जा सके क् देखें जी ये तो इस मुलक में जब जब डिक्टेटर की बाकियात आएं और डिक्टेटर के जान शीन और कट कुतली आएं तो उस वक्त तक अपोजिशन को इंतकाम का निशाना भी बनाया गया है उनको रगडे भी लगे हैं क्रश भी किया गया है जेलें भी भरी गई है इस से कोई फर्क नहीं पड़ता पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हो या नून लीग हो वो पलिटिकल पार्टी हैं और इन्शालला अगर गमर्ण ने इस से ज्यादा भी जैसा के आज आज आपने देखा किराची से हमारे केस ट्रांसफर हुए है हमारी बेल्स कैंसल हुई है तो ये एक अलमी है हमारे साथ के जब भी कोई डिक्टेटर आता है वो जमूरियत को नुकसान पहुचाने के लिए भुटो का ही इस तैसाल करता है और ये अब थर्ड टाइम हम पिंडी में असेसिनेट होने जा रहे हैं तो हम इन्शालला ताला इस पे रिजिस्ट भी करें और पाकिस्तान में जमूरियत की बेतरी के लिए मजबूती के लिए अपना करदार अदा करेंगे अगर ये भुटो के अफकार होते तो पंजाब में आपकी पॉपुलरिटी जो है उसका ये हाला होता ये जरदारी साथ के अफकार आपको यहां तक ले आएं नहीं ये बिल आप इसेमली में एक के दो सीट्स थी के तीन सीट्स थी ये सीट्स होने से या ना होने से नजरिये खतम नहीं होते इन्शाला ताला इन्शाला ताला हम कमबेक भी करेंगे और जरदारी साथ की क्यादत में करेंगे और ये दुनिया मानेंगी के जरदारी जो है वो इस दु के थे उस वक्त जो हमारी एकॉनमी की सूरत हाल थी वो भी आपके सामने है डिक्टेटर्स से उस वक्त एक एसन तरीके से और एक पुरमन तरीके से इंतकाले एक्तदार हुआ था डिक्टेटर्स के जमाने में जो डिसीजन्स होते हैं जो खजाने का हाल होता है वो भी सारी कौ किया लेकिन इन्शाला ताला वो दिन दूर नहीं है जब यही पीपल्स पार्टी जो होगी और यही गरीब अवाम जो होगी वो इक्तदार में होगी। मियास साब की अयादत करने गए थे अब इसको अयादत तक रखें और यादत के रंग क्या निकलेंगे। हमने वाज़ तोर पे उसकी बड़ी तफसील से बियान कर दिया है कि वो क्यों गए थे वहां क्या गुफ्तकू हुई है। यकीनद वहां पे सैसी गुफ्तकू भी हुई और जिसको पाकिस्तान का फ्यूचरिस्टिकली रोड मैप बनाने की बात की गई है। वहां पे इशूज डिसकास हुए हैं वहां पे जो यह का जा रहा है कि वहां कोई अलाइंस फोर्ज करने की बाते की गई वहां पे हकूमत के तीन लोग बैठे थे एक जेल सुपरेटेंडनेंट साब थे एक डिप्टी सुपरेटेंडनेंट उनकी मौजूदकी में क्या हम क कोई वहां पे इलाइंस फोर्ज करने की बातें करेंगे अगर वही काम करना हो तो श्रीफ साब और उनकी सारी क्यादत जो इसी तरह जरदारी साब बिलावल साब और उनकी सारी साथ जो साथी कैदत है पीपल्स पारटी की मौलाना अफद्ल-रह्मान साब असफंधियर वली साथ, सराज अलाक साथ, ये सब लोग इसलामबाद में होते हैं, इन से मुलाकात करना मक्सूद तो इसलामबाद में मिटिंग कर लेंगे, और अगर करेंगे तो आपके सामने रखके करेंगे, कोई छुपा के तो करने के जरूरत नहीं है, हालात ऐसे हैं कि मीडिया भी ये कह है, स्यासी जमातें भी बाइन लार्ज ये कह रही है, हकूमत के अंदर से भी ये वादे उठ रही है, शाह महमूद कुरेशी साब ने भी उस दिन यही कहा था, कि हमें सब को मिल के पाकिस्तान के चैलिंजिस का मकाबला करने की जरूरत है, उसके लिए हालात में पीपिल्स अशी जो हुआ था, जिसको अपनी कम इलमी या ला इलमी या ना पढ़ने की बदालत उस डाकुमेंट को जो प्राइम मिनिस्टर साब और उनकी पूरी हकूमत इतरास कर रही है, जिनने उस डाकुमेंट को देखा ही नहीं, उस डाकुमेंट के अंदर पाकिस्तान के मेजर इस इशूज रिजाल्व हुए हैं, और वही हमारे लिए रोड मैप बन सकता है, मस्तक्मिल का, लेकिन ये इमरान खान का मसला है, कि वो हर बामले में अड़ जाते हैं, और नेगरिटिव बातें करके, वो शोहरत या मसायल का हल करना चाहते हैं, जिस तरह सोनामी हो गया, ज तो मैं समझता हूँ कि पीपल्स पार्टी किसी भी ऐसी सूरत हाल का जो पाकिस्तान को बेतरी की तरफ लेके जा सके, उसके लिए थियार। जरदारी साब बताया करते थे और इन्होंने पब्लिक लिए भी ये बात की, कि मुशर्दारी साब वाले इशू पर नवाज शीफ ने उन्हें धोका दिया। फिर आपको याद है, वो मारूफ तक्रीर जिसके बाद वो बाहर चले गए और एक मीटिंग तही तो नवाज शीफ साब ने वो ना की, अब जरदारी साब क्योंके आप क्लोज सरकल में हैं, तो अब जरदारी साब नवाज शीफ साब को किन लफ़ों में याद करते हैं, क् मस्तक्बिल के फैसले करते हैं, और मस्तक्बिल के लिए यही बेहतर होता है कि माजी की तलकियों को जहां तक मुमकिन हो भुला के आगे बढ़ा जाए, यह काम पीपल्स पार्टी हमेशा करती रही है, अगर हम माजी में खड़े होके बातें करेंगे तो इस मुलके बहुत स चाहिद ने, जर्दारी साब ने, बिलाबल साब ने, हमेशा इसी अमल को आगे बढ़ाया कि सब को साथ लेके चलिए, अपने साथ होने वाली तलकियों को भूल के, अपनी साथजाती को ताकत में कनवर्ट करके वो आगे बढ़े हैं, यही शायद बेहतर रस्ता है, जो आदब तक अंदर है, यह सारे मामलात, और आपके साथ भी जो मामलात हैं, वो FIA ने पहले तहकीकात की, अब ने आफ़के रेफरेंसेज, पिंडी में केसिस सारे शिफ्ट हो जाना, यह वो सारी चीज़ें, कुछ सर्प्राइज ऑपोजिशन मिलके हकुमत को देने वाली है देगी या इस पर काम हुआ कभी, इन अमूर पर भी कभी सोचा? लेकिन उससे मकसद कोई हमारा दाती गेंज नहीं है, केस हमारे हैं, हम आदालतों में लड़ेंगे जाके? आखी स्वाल, वो यह के बिलावल साब ने फर्माया के नवाशिफ साब नजरियाती हो चुके हैं, नवाशिफ साब को आप भी बड़े क्रीब से जानते हैं, जर्दारी साब भी बड़े क्रीब से जानते हैं, और बाहर जब वो आएं और तंद्रूस भी हो जाएं, अल्ला कि कि गबते. ते जो कि गबते. ते जाए जाए.